अयोध्या में नए बने राम मंदिर पर उगता हुआ सूरज सिर्फ सुभा नहीं लाता। ये लाखों लोगों की आध्यात्मे कियात्रा में एक नए अध्याय की शुरुआत करता है। ये भव्य मंदिर सिर्फ पत्थर और गारे की संरचना नहीं है बलकि एक सभ्यता के विशाल विश्वास और सामूहिक भावना का एक समारक है। सुभह के आकाश में इसकी उंची शिखर की आकरती कई लोगों के लिए आशा और नवजीवन का एक शक्तिशाली प्रतीक है। जैसे ही मंदिर के पवित्र कक्षों में मंत्रों और घंटियों की गूंज गूंजती है, वे अपने साथ सदियों की कहानियां लेकर चलती हैं। भक्ती, संघर्ष और अंतिम विजय की कहानियां। ये सिर्फ पूजास्थल नहीं है। ये उन विश्वासियों की अदम्य भावना का प्रमान है जो इस दिन को देखने के लिए तरस रहे थे। मंदिर भारत के सांस्कृतिक और आध्यात्मिक परिद्रिश्य में एक महत्वपूर्ण बिंदु के रूप में कार्य करता है, सभी को विश्वास की भव्यता को प्रकट होते हुए देखने के लिए आमंत्रित करता है। इसलिए राम मंदिर एक वास्तुशिल्प उपलब्धी से कहीं अधिक है। यह एक प्रकाशस्तंभ है जो दुनिया भर से भक्तों को आकर्शित करता है, दूरियों और दिलों को एक साथ जोड़ड़ता है। जैसे जैसे दिन आगे बढ़ता है, मंदिर सूरज की सुनहरी रोशनी में नहाता है, प्रत्येक किरण इसकी दिव्य चमक में जुद्धाती जाती है। सभी को अयोध्या और उसके बाहर इस पवित्र स्थल के गहन महत्व की याद दिलाती है। राम मंदिर की वास्तुकला कालातीत परंपरा और आधुनिक शिल्प कौशल का मिश्रण है। निर्माण में स्वदेशी सामगरियों और तकनीकों का उपयोग न केवल मंदिर की सांस्कृतिक प्रामानिकता को रेखांकित करता है, बल्कि स्थानिय शिल्प कौशल को भी बरावा देता है। बलुआ पत्थर की दीवारें और संग मरमर के फर्ष भक्ती और पवित्रता के रंगों को दर्शाते हैं। मंदिर के डिजाइन के प्रत्येक पहलू की योजना साबधानी पूर्वक बनाई गई है, ताकि मंत्रों और प्रार्थनाओं की गूंज गूंजती रहे, जिससे दिव्य उर्जा से भरा माहौल बन सके। मंदिर का विशाल शिखर अयोध्या के क्षितिज के सामने शान से उठता है, आध्यात्मिक मार्ग दर्शन के प्रतीक के रूप में कार्य करता है। ये स्थापत्य चमतकार न केवल पूजा स्थल है, बलकि सीखने का केंद्र भी है, जिसमें प्राचीन ग्रंथों के अध्ययन और धार्मिक संसकार करने की सुविधा है। राजसी वास्तुकला और आध्यात्मिकुदेश्य का सनलयन राम मंदिर को प्रिथवी पर दिव्य उपस्थिती का प्रतीक बनाता है। वैदिक परंपराओं और प्रताओं में रुची को फिर से जगाया है। विद्वानों और भक्तों को समान रूप से आध्यात्मिक ग्रंथों और अनुष्ठानों में गहराई से तलीन करने के लिए आकर्शित किया है। राम मंदिर का आध्यात्मिक महत्व अयोध्या की सीमाओं से परे फैला हुआ है। ये लाखों लोगों के लिए आध्यात्मिक मार्ग दर्शन और सांत्वना की तलाश में एक प्रकाश स्तंभ के रूप में कार्य करता है। मंदिर की उपस्थिती ने इस क्षेत्र में भक्ती प्रथाओं को तेज कर दिया है। तीर्थे यात्री, पवित्र अनुष्ठानों और प्रसाद में भाग लेने के लिए दूर-दूर से आते हैं। इसने मंदिर के चारों और एक मजबूत आध्यात्मिक पारिस्थिती की तंत्र का निर्माण किया है। विश्वास और भक्ती से बंधे एक समुदाय को बढ़ावा दिया है। इसके अलावा मंदिर अंतरधार्मिक समवाद के लिए एक उत्प्रेरक के रूप में कार्य करता है। विभिन्न समुदायों के बीच शान्ती और समझ को बढ़ावा देता है। इसके दर्वाजे सभी के लिए खुले हैं। हिंदु दर्शन की समावेशी प्रकृती का प्रमाण है। जैसे ही जै श्री राम का उद्गोश इसके गलियारों में गूंचता है। ये सभी को साजहा अध्यात्मिक अनुभवों से प्राप्त एकता और शक्ती को देखने के लिए आमंतरित करता है। राम जन्म भूमी का स्थल जहां अब राम मंदिर खड़ा है इतिहास और पौरानिक कथाओं में डूबा हुआ है। प्राचीन ग्रंथों के अनुसार ये हिंदू धर्म में एक प्रमुख देवता भगवान राम की जन्म भूमी है जो उनके गुणों और धार्मिक्ता के लिए पूजनिये हैं। इस स्थल के महत्व को सदियों से स्विकार किया गया है। जब कोई मंदिर नहीं था तब भी कई तीर थेयात्री अपना सम्मान देने के लिए आते थे। राम जन्म भूमी का इतिहास भगवान राम को समर्पित मंदिरों के कई निर्माणों और पुनर निर्माणों द्वारा चिहनित है। सदियों से इन सनरचनाओं ने विनाश और जीर्ण शीर्णता का सामना किया है जो इस कशेत्र के अशांत इतिहास को दर्शाता है। हालांकि इस पवित्र स्थल पर मंदिर के पुनर निर्माण का संकल्प भक्तों के बीच अटूट रहा है, जो उनके लचीले पन और स्थाई विश्वास का प्रतीक है। राम मंदिर के निर्माण का मार्ग चुनौतियों और विवादों से भरा रहा है। अधारकों को शामिल करते हुए वर्षों का संबाद, कानूनी, लडड़ाई और बात चीत हुए। इस मुद्दे की संबेदन शीलता के लिए सामप्रदाईक सद्भाव बनाए रखने और इसमें शामिल सभी पक्षों की भावनाओं का सम्मान करने के लिए साबधानी पूर्वक संचालन की आवश्यक्ता थी। समाधान के लिए न केवल कानूनी हस्तक्षेप की आवश्यक्ता थी, बलकि समुदाय से व्यापक समझ और स्विक्रती की भी आवश्यक्ता थी। बाधाओं के बावजूद भक्तों का द्रिसंकल्प कभी नहीं डगमगाए। सामुदायक नेता, संत और आम लोग समान रूप से इस मकसद के लिए एक जुट हुए। उनका विश्वास बाधाओं से कम नहीं हुए। उनकी दृता और सामुधि प्रयास अंततर, निर्माण की मंजूरी और शुगवात के लिए मार्ग प्रशस्त करने में सहायक थे। जो उन लोगों के लिए एक महत्रपूर्ण जीत थे। जो लंबे समय से इस क्षण की प्रतीक्षा कर रहे थे। अयोध्या में राम मंदिर के निर्माण से संबंधित कानूनी यात्रा कई दशकों से फेले कई अदालती मामलों की एक गाथा है। ये विवाद भारतीय न्याइपालिका के शीर्ष पर पहुँच गया जिसे एक ऐसा फैसला सुनाने का काम सौपा गया था जो इसमें शामिल सभी पक्षों को स्वीकार्य हो। भारत के सर्वोच न्यायाले ने विवाद को दूर करने में महत्वपूर्ण भूमी का निभाई ये सुनिश्चित करते हुए कि फैसला भारत की विविध आबादी की भावनाओं का सम्मान करे। नवंबर 2019 में दिये गए एक एतिहासिक फैसले में सर्वोच न्यायाले ने विवादित स्थल पर राम मंदिर के निर्मान के पक्ष में फैसला सुनाया जबकि मस्जिद के निर्मान के लिए एक वैकल्पिक भूमी भी आवंटित की। ये संतुलित दृष्टिकोंड सामप्रदाइक सर्भाव बनाए रखने और हिंदू और मुस्लिम दोनों समुदायों की धार्मिक भावनाओं का सम्मान करने के उद्देश से था। के लिए एक मिसाल भी कायम की। समुदाय के सामुहिक विश्वास ने न केवल निर्मान प्रक्रिया को आगे बढ़ाया बलकि आने वाली कई चुनौतियों को दूर करने में भी मदद की। यह आस्था ही थी जिसने मंदिर को उसकी पूरी महिमा में उचा उठता हुआ देखने के साजह लक्षे के तहत विविध समुहों को एक जुट किया। इस मकसद में साजह विश्वास ने व्यक्तिगत मतभेदों को पार कर लिया। भक्तों के बीच एक जुटता का बंधन बना लिया। इसके अलावा आस्था की भूमिका केवल निर्मान से परेविस्तारित हुई। यह पिछले संघर्षों के घावों को भरने और मेल मिलाब और एकता की भावना को बरहावा देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभा रही थी। इस प्रकार राम मंदिर का निर्मान सामूहिक आस्था उपचार की यात्रा बन गया। दिलों को एक साथ लाया और साज़ा विश्वासों और आशाओं की शक्ति के माध्यम से मतभेदों को पाट दिया। राम मंदिर के निर्मान का अयोध्या शहर पर परिवर्तनकारी प्रभाव पड़िडा है। इसक और धार्मिक महत्व को फिर से जीवंत कर दिया है। विद्वानों, इतिहासकारों और आध्यात्मिक नेताओं को इसके समृध्ध, अतीत और जीवंत वर्तमान का पता लगाने के लिए आकर्शित किया है। वरही हुई भीडिये के कारण, बुनियादी धांचे में सुधार हुआ है, तीर्थ यात्रियों के लिए बेहतर सुविधाये मिली हैं और आयोध्या की सांस्कृतिक विरासत के बारे में वैश्विक जागरूपता बरी है। इसने बदले में स्थानिया आबादी के बीच गर्व और काया कल्प की भावना को बढ़ावा दिया है। इसके अलावा मंदिर सांप्रदाइक सद्भाव और सांस्कृतिक एकी करण का प्रतीक बन गया है। अपने विभिन्य समुदाइ संचालित कारिक्रमों और पहलों के माध्यम से ये विभिन्य धार्मिक और सांस्कृतिक समूहों के बीच एकता, शान्ती और आपसी सम्मान के मूल्यों को बढ़ावा देता है। मंदिर के निर्माण के सकारात्मक प्रभाव बढ़े हुए सामाजिक सामंजस्य और अयोध्या के मजबूत आध्यात्मिक ताने बाने में स्पष्ट है। राम मंदिर की भव्यता के पीछे व्यक्तिगत भक्ति और समर्पन की अंगिनत कहानियां है। बुजर्ग भक्तों से जिन्होंने मंदिर के निर्माण में योगदान देने के लिए अपने पैसे बचाए, युवा स्वसेवकों तक जिन्होंने साइट पर दिन रात बिताए, मंदिर का निर्माण व्यक्तिगत बलिदानों और सामुहिक सपनों का एक मौजग है। ये कहानियाओं केवल किस से नहीं हैं, वे गहरी जड्डें जमा चुके विश्वास का जीवन्त प्रमाण हैं, जिसने इस समार्किय परियोजना को संचालित किया है। और धीरज का जीवन्त प्रतीक बनाती हैं। इसके अलावा, अयोध्या के युवाओं ने विभिन्न सांस्कृतिक और शैक्षिक गति विधियों में शामिल होकर, मंदिर की विरासत को आगे बढ़ाने का बीढ़ा उठाया है। इन पहलों के माध्यम से उनका उद्देश्य, भगवान राम की कहानियों और उनके द्वारा निर्धारित आदर्शों को युवापीरी के पीच जीवित रखना है। ये व्यक्तिगत जुड़ाव और योगदान मंदिर के महत्व को सम्रिद्ध करते हैं। इसे सांस्कृतिक निरंतर्ता और आध्यात्मिक शिक्षा का प्रकाश स्तंभ बनाते हैं। और शांति की क्षमता का भी प्रतीक है। यह एक अनुस्मारक के रूप में कारे करता है कि विश्वास जब सकारात्मक रूप से प्रसारित होता है तो मधभेदों को पार कर सकता है और साजह मानवता की भावना को परहवा दे सकता है। कैसे एक शक्ति-शाली शक्ति हो सकती है। इस प्रकार मंदिर न केवल तीर थियात्रा के लिए एक गंतव्य है बलकि सभी के लिए प्रेरणा का स्रोथ है जो सहिश्णुता, भक्ति और एक्ता के मूल्यों को बरहावा देता है। अंत में राम मंदिर भारत के धार्मिक परिद्रश्य में केवल एक अतिरिक्त नहीं है। ये मानव भावना और आस्था की कहानी में एक नया अध्याय है। ये सभी को उनके विश्वास या प्रिष्ट भूमी की परवाह किये बिना एक्ता की ताकत और समझ के साथ आने वा पीछे चोड़ा जाता है।